The Kashmir file के तर्ज पर the Kerala story, कौन कर रहा बॉलीवुड में मुसलमानों को टारगेट? क्या दो समुदाय को आपस में बांट रही है the Kerala story? क्यों खड़ा हुआ है देश भर में हंगामा? The Kerala story पर कोर्ट का बड़ा आदेश, इस बात से कर दिया इनकार। क्या सच में हुआ था केरल में ऐसा? सच्ची घटना पर आधारित है यह फिल्म या मनगढ़ंत कहानी पर बनाई गई the Kerala story? Bharat में इस वक्त ऐसा माहौल बन गया कि जब भी कोई फिल्म रिलीज होती है वो विवादों में आ जाती है। वजह है फिल्म में किसी एक समुदाय को टारगेट करना। इसी के तर्ज पर the Kerala story को बताया जा रहा है। कहा यह भी जा रहा है कि the Kerala story the Kashmir file की तर्ज पर आधारित है। ये फिल्म रिलीज नहीं हुई लेकिन इस पर विवाद खड़ा हो गया। ट्रेलर आते ही पूरे देश में हंगामा हो गया। मामला कोर्ट तक पहुंच गया। इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे आखिर क्यों इस फिल्म पर हंगामा खड़ा हो गया, उसमें क्या है, कोर्ट ने क्या कहा, आदेश क्या आया, ट्रेलर में ऐसा क्या दिखाया गया था जिससे हंगामा खड़ा हो गया, हंगामे के बाद फिल्म के मेकर्स ने कौन कौन से सीन हटा दिए, इसकी कुछ बातें हम आपके सामने रख रहे हैं और आप भी इस ट्रेलर को देखने के बाद हमें अपनी राय जरूर दीजिए। ये सच्ची घटना पर आधारित है या मनगढ़ंत कहानी? बता दें कि अदा शर्मा की movie the Kerala story release से पहले ही विवादों में आ गई। इसको लेकर हंगामे के सुर अब तेज हो रहे हैं और इस बीच मंगलवार को फिल्म के प्रोड्यूसर ने एक बड़ा बदलाव किया। फिल्म का नया टीजर रिलीज किया गया जिसमें इंट्रोडक्शन के टेक्स्ट में चेंजेस किए गए। इससे पहले टेक्स्ट में लिखा था केरल से बत्तीस हजार महिलाएं गुमशुदा हुई हैं। अब बदलाव के बाद इसे बत्तीस हजार से तीन कर दिया गया। ये औरतें ब्रेन वॉश के बाद इस्लाम कबूल कर लेती हैं और बाद में उन्हें हकीकत पता चलती है। उन्हें आतंकी बनने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। जिस दिन the Kerala story का टीजर सामने आया था उसी दिन से इसको लेकर बहस छिड़ गई थी। इस फिल्म को बैन करने की मांग होने लगी। विपक्ष के नेता वी डी सतीशन ने कहा उनका रुख स्पष्ट है और आजादी की अभिव्यक्ति के नाम पर वो किसी को भी अफवाह फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। इससे उचित तरीके से निपटा जाएगा और वो पहले ही फिल्म पर प्रतिबंध लगाने के लिए कह चुके हैं। केरल हाईकोर्ट के सामने एक याचिका दायर की गई थी जिसमें मूवी की स्क्रीनिंग को बैन करने की मांग की गई थी। कुछ संगठनों ने दावे को साबित करने के लिए नकद पुरस्कारों की घोषणा की। मुस्लिम यूथ लीग की केरल राज्य समिति ने फिल्म में लगाए गए आरोपों को साबित करने वाले व्यक्ति के लिए एक करोड़ रुपए का इनाम देने की अनाउंसमेंट की। एक दक्षिणपंथी कार्यकर्ता और हिंदू सेवा केंद्र के संस्थापक प्रतीश विश्वनाथ ने भी इसके विपरीत साबित करने के लिए दस करोड़ रुपए की पेशकश की कि केरल से कोई भी I S में शामिल होने के लिए सीरिया नहीं गया। इस मूवी को सुदीप्तो सेन ने डायरेक्ट किया है। फिल्म के ट्रेलर में दिखाया गया कि केरल में कॉलेज की चार स्टूडेंट कैसे इस्लामिक स्टेट का हिस्सा बन जाती हैं। इसके क्रिएटिव डायरेक्टर और प्रोड्यूसर विपुल अमृतलाल शाह हैं। फिल्म में अदा शर्मा के अलावा योगिता बिहानी, सोनिया बलानी, सिद्धि इदनानी, विजय कृष्णा, प्रणव मिश्रा और प्रणय पचौरी सहित कई स्टार्स हैं। ये पांच मई को थिएटर्स में रिलीज होगी। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को विवादों में घिरी फिल्म the Kerala story के खिलाफ दायर रिट याचिकाओं पर सुनवाई से इनकार कर दिया। सर्वोच्च न्यायालय ने याचिकाकर्ताओं को केरल हाईकोर्ट जाने के निर्देश दिए, जहां पहले ही फिल्म से जुड़ी ऐसी ही याचिकाओं पर सुनवाई लंबित है। डायरेक्टर सुदीप्तो सेन की यह फिल्म पांच मई को रिलीज हो रही है। फिल्म के टीजर में दावा किया गया कि केरल में बत्तीस हजार हिंदू महिलाओं का धर्म परिवर्तन कर उन्हें आतंकी संगठन I S I S में भर्ती किया गया। कांग्रेस और वाम दल के साथ ही मुस्लिम लीग भी फिल्म के विरोध में और इस पर केरल राज्य में बैन लगाने की मांग कर रहे हैं। बुधवार को देश के chief justice D Y Chandrachud की अगुवाई वाली बेंच ने फिल्म से जुड़ी याचिकाओं को खारिज किया।
कोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ता चाहे तो फिल्म की रिलीज की तारीख पांच मई से पहले केरल हाईकोर्ट में सुनवाई की मांग कर सकते हैं। अदालत में एडवोकेट वृंदा ग्रोवर ने चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के समक्ष दायर याचिका का जिक्र करते हुए कहा कि इस्लामिक मौलवियों की संस्था जमीयत उलेमाए हिंद द्वारा दायर इस याचिका को तत्काल सुनवाई के लिए लिस्ट किया जाना चाहिए। वकील ने कहा कि फिल्म पांच मई को रिलीज हो रही है, ऐसे में इस पर गुरुवार से ही सुनवाई शुरू होनी चाहिए। इस पर एडवोकेट निजाम पाशा ने कहा कि कुर्बान अली नाम के एक और याचिकाकर्ता ने फिल्म पर बैन लगाने की मांग की है। पाशा ने कहा कि फिल्म के डिस्क्लेमर में संशोधन की मांग की गई थी, जिसमें कहा गया था कि यह पूरी तरह से काल्पनिक है। वकीलों की बात सुनकर सी जे आई डी वाई चंद्रचूड़ ये कहते हुए याचिकाओं पर विचार करने से इनकार कर देते हैं कि केरल हाईकोर्ट में पहले से ही ऐसी याचिका पर सुनवाई हो रही है। जब एडवोकेट ग्रोवर ने कहा कि हाईकोर्ट ने मामले पर सुनवाई के लिए पांच मई की तारीख मुकर्रर की है, तो अदालत ने कहा कि याचिकाकर्ता चाहें तो बेंच से इस पर पहले सुनवाई की मांग कर सकते हैं। दूसरी ओर फिल्म निर्माताओं की ओर से कोर्ट में पेश वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे ने कहा कि वह डिस्क्लेमर को बदलने के लिए बिल्कुल भी सहमत नहीं है।